भारतीय किसान यूनियन टिकैत ग्रुप में मचे घमासान और Rakesh Tikait समेत उनके बड़े भाई Naresh tikait को निकाले जाने के मामले पर अब किसान नेता Ravi Azad सामने आए हैं, जिन्होंने इन खबरों को महज अफवाह बताते हुए Bjp सरकार को निशाने पर लिया और इसे Bjp सरकार का षड्यंत्र बताया। Ravi Azad ने कहा कि Rakesh Tikait और उनके भाई Naresh tikait को भारतीय किसान यूनियन से निकाले जाने और यूनियन के दो फाड़ होने की बातें कोरी अफवाह हैं। उन्होंने कहा कि भारतीय किसान यूनियन सरकार के गले की फांस बनी हुई है, क्योंकि BKU मजबूती से किसानों की आवाज बुलंद कर रही है, इसलिए सरकार षड्यंत्र रच रही है। इस दौरान Ravi Azad ने बताया कि भारतीय किसान यूनियन सन उन्नीस सौ सतासी से एक रजिस्टर्ड यूनियन है, जिसका रजिस्टर्ड नंबर 4981 है। उन्होंने कहा कि भारतीय किसान यूनियन एक है, एक थी और एक ही रहेगी।
टिकैत जी को यूनियन से निकाल दिया गया है और राष्ट्रीय अध्यक्ष चौधरी Naresh tikait जी को भी उनके पद से हटा दिया गया है। साथियों, ये पूरी तरह से झूठ है, ये पूरी तरह से सरकारी षड्यंत्र है, ये पूरी तरह से भारतीय किसान यूनियन को बदनाम और किसानों को बांटने का षड्यंत्र है। साथियों, इस झूठ को मुंह तोड़ जवाब दें। भारतीय किसान यूनियन एक रजिस्टर्ड यूनियन है जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर उनचास इक्यासी है और जो दिल्ली में उन्नीस सौ सतासी से रजिस्टर्ड है और जिसका मुख्यालय सिसौली उत्तर प्रदेश में है। भारतीय किसान यूनियन चौधरी Naresh tikait जी और चौधरी Rakesh Tikait जी के नेतृत्व में मजबूती के साथ देश के किसानों की लड़ाई लड़ रही, देश के आम जनता की लड़ाई लड़ रही, सरकार के गले की फांस बनी हुई है भारतीय किसान यूनियन। इसलिए षड्यंत्र किए जा रहे, बदनाम करने के लिए खबरें फैलाई जा रही कि भारतीय किसान यूनियन दो फाड़ हो चुकी है। भारतीय किसान यूनियन एक थी, एक है, एक रहेगी। कुछ साथियों ने अलग यूनियन बनाई, देश में छह सौ से ज्यादा यूनियनें हैं। साथियों, विचार ना मिलने के कारण या भ्रमित होकर के, क्योंकि भारतीय किसान यूनियन ने उनको सम्मान दिया, उनको नाम दिया, उनको पहचान दी, संगठन के प्रति ईमानदारी, निष्ठा, ये हमारी जिम्मेदारी है। संगठन हमारे लिए मां के समान है। वो भ्रमित हो गए, वो एक अलग बात है, लेकिन साथियों, भारतीय किसान यूनियन अराजनीतिक उनचास इक्यासी मजबूती के साथ काम कर रही है और मजबूती के साथ काम करेगी। चौधरी Naresh tikait जी और चौधरी Rakesh Tikait जी के नेतृत्व में काम करेगी। किसी को अधिकार नहीं है कि वो उनको पद से हटा दें, वो उनको निकाल दें। ये पूरे भारतीय किसान यूनियन का और देश के किसानों का फैसला है। भारतीय किसान यूनियन बाबा टिकैत जी के दिखाए हुए रास्ते पर, उनकी नीतियों पर गौरवशाली इतिहास और वर्तमान में भी बहुत मजबूती के साथ काम कर रही। हमारा परिवार लगातार बढ़ रहा है। साथियों, इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।
Bureau report, newsbroadcast 24।